अध्याय एक, Santon Ka Sandesh. सभी मनुष्यों के शरीर की आंतरिक और बाहरी बनावट एक समान है। उनकी मानसिक तथा आत्मिक रचना भी एक सी है। वह रचनाकार जो सबको बनाता है, चलाता है, हम भले ही उसे ईश्वर, अल्लाह, गॉड, लॉर्ड, जिहोवा या और किसी भी नाम से पुकारे, एक ही विधि से सबके पापों का नाश करके उन्हें मुक्ति प्रदान करता है। यह मार्ग सबके अंदर पहले से ही मौजूद है और सारी मानव जाति के लिए एक समान है। सबके लिए मुक्ति का साधन एक सा है और वह अपने अंतर में आत्मा का शब्द से मिलाप है। यह मुक्ति का मार्ग सबके अंदर है, लेकिन कोई भी मनुष्य, चाहे वे कितना भी विद्वान और चतुर क्यों ना हो, इसे स्वयं नहीं खोज सकता। केवल वक्त के सतगुरु जो स्वयं इस मार्ग पर चलकर अंतिम मंजिल तक पहुंच चुके हैं, हमें ये मार्ग दिखला सकते हैं। इसके अलावा अन्य कोई रास्ता नहीं है। जब तक कोई सतगुरु हमें कुंजी ना दें, हमें शब्द के साथ ना जोड़ें तथा अभ्यास में हमारी सहायता ना करें, तब तक आत्मिक जागृति, पापों से छुटकारा और मुक्ति प्राप्त करना संभव नहीं है। शब्द हमारे अंदर ही है, किंतु इसकी कुंजी सतगुरु के पास है। जब तक कुंजी नहीं लगाई जाती, शब्द गुप्त रहता है। मुक्ति का यह मार्ग समय के साथ ना बदला है और ना ही कभी बदलेगा। संत महात्माओं की वाणी पढ़कर पता चलता है कि वे भले ही किसी भी काल या देश में क्यों ना आए हों, उन्होंने इसी एक आध्यात्मिक मार्ग को अपनाया और इसी का उपदेश दिया है। यह स्पष्ट करने के लिए कि संत महात्माओं की शिक्षा हमेशा सर्वसांझी है, यहाँ अलग अलग स्रोतों से कुछ संक्षिप्त उदाहरण दिए गए हैं। परमात्मा ने सभी को ये दात एक जैसी बख्शी है। हर व्यक्ति यदि चाहे तो इससे फायदा उठा सकता है। संतों का यह संदेश हम सब दुनिया वालों के लिए उम्मीद तथा खुशी का संदेश है। इस संदेश की सच्चाई का अनुभव करने के लिए हमें मृत्यु के बाद तक का इंतजार करने की जरूरत नहीं है। तुलसी साहिब जी फरमाते हैं, जब देखें हम अपने नैना, तब माने सतगुर के बैना।
संतों का उद्देश्य पूरी तरह से आध्यात्मिक होता है। मन और माया के निरंतर साथ के कारण पत्थर की तरह निर्जीव हो चुकी आत्माओं में नए जीवन का संचार करने के लिए संत उन्हें शब्द के साथ जोड़ देते हैं। वे फिजूल के वाद विवाद में नहीं पड़ते और हर प्रकार के धार्मिक झगड़ों से दूर रहते हैं। वे ना तो कोई नया मत चलाते हैं, ना ही किसी मत या पंथ की आलोचना या विरोध करते हैं। वे कुछ बिगाड़ने के लिए नहीं, बल्कि बनाने के लिए आते हैं। वे जीवात्मा को सर्वव्यापी शब्द के साथ जोड़ते हैं। आगे इसी बात को समझाने की कोशिश की गई है। सृष्टि की रूपरेखा। हम अक्सर अपने आप से पूछते हैं, हम अपनी वर्तमान अवस्था में कैसे पहुंचे, हम कहाँ से आए हैं, हम कहाँ जाएंगे। इन बुनियादी सवालों का थोड़े से शब्दों में जवाब देना मुश्किल है, क्योंकि हमारी बुद्धि सीमित है और इस बारे में हमारा अनुभव बहुत कम है। हालांकि इस पुस्तक को पढ़ने से हमें अपनी दिव्य शक्तियों के विकास के लिए नई प्रेरणा मिलेगी, जिसके द्वारा हम अंदर प्रगति कर सकते हैं और फिर एक दिन हम अंतर में उन ऊंचाइयों पर पहुंच जाएंगे जहां हमारी चेतना तथा ज्ञान की दिव्य शक्तियां परमात्मा द्वारा बनाई गई सृष्टि की रूपरेखा को देख और समझ सकेंगी और हमें अपने सब प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। रचना के तीन मुख्य स्तर या मंडल हैं: आत्मिक, मानसिक और भौतिक। इन तीनों मंडलों में इनकी प्रकृति के अनुसार ही जीवात्माएं हैं। इन्हें शब्द ही पैदा करता है तथा शब्द ही इनका पालन करता है। शब्द को नाम या कलमा भी कहा जाता है। स्वामी जी फरमाते हैं, सबकी आदि शब्द को जान, अंत सभी का शब्द पछान। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, उत्पत परलौ सबदे होवे, सबदे ही फिर ओपत होवे। सुल्तान बाहू जी फरमाते हैं, चौदह तबक कलमे दे अंदर की जाने खलकत भोली हूँ। सेंट जॉन के अनुसार सब चीजें शब्द के द्वारा ही बनाई गईं और कोई भी वस्तु जो बनी उसके बनाए बिना नहीं बनी। सृष्टि के सबसे ऊंचे निर्मल आध्यात्मिक स्तर में केवल चेतना, प्रकाश और प्रेम है। आत्मा वहां एक बूंद की तरह है और शब्द समुद्र है। उस जगह आत्मा अपने मूल रूप में है। यही परमपिता परमात्मा का धाम है और हमारा असली घर भी है।
ख्वाजा हाफिज फरमाते हैं, हाफिजा खुल्दें बरी खानाए मौरूसे मन नस्त। अर्थात हे हाफिज, सर्वोच्च आध्यात्मिक धाम ही मेरा पैतृक घर है। आध्यात्मिक मंडलों के ठीक नीचे मन के अति सुंदर मंडल हैं। यहाँ परमात्मा के धाम से नीचे उतरती हुई आत्मा को मन का साथ मिल जाता है। आत्मा यहाँ पर कारण तथा सूक्ष्म शरीर धारण कर लेती है ताकि वह इन मंडलों में कार्य कर सके। इस प्रकार आत्मा पर दो और गिलाफ चढ़ जाने से ऐसा लगने लगता है कि मन और अधिक बलवान हो गया है। आत्मा जब मन को साथ लिए तथा अन्य गिलाफ ओढ़े हुए अंत में सबसे निचले मंडल में पहुंचती है तो उसे इस दुनिया में कार्य करने के लिए स्थूल शरीर मिल जाता है, जो एक और गिलाफ बन जाता है। इस अवस्था में आत्मा के अस्तित्व का तो पता ही नहीं चलता। यहाँ मन शारीरिक क्रियाओं की सीमाओं के अंदर कैद होने के कारण दुखी तथा अशांत रहता है और अपने एक अलग मिथ्या अस्तित्व की रचना कर लेता है, जिसकी वजह से हम भूल जाते हैं कि हम सब वास्तव में परम पिता परमात्मा से अभेद हैं। हालांकि नीचे के मंडलों में भी आत्मा है, लेकिन यहाँ जीवन को संचालित करने वाली शक्ति मन है। हम यहाँ एक ऐसी सूक्ष्म तथा प्रबल शक्ति के मंडल में रहते हैं जो आत्मा को सबसे अलग करके इसे बंदी बना देती है और इसे उन रूहानी मंडलों में जाने से रोकती है जहाँ की ये रहने वाली है। यह शक्ति आत्मा को मन और माया के मंडलों की सीमाओं के अंदर कैद रखती है। हो सकता है कि कुछ लोगों को मन की इस नकारात्मक शक्ति पर विश्वास ना हो, लेकिन असलियत यही है कि परमात्मा ने अपनी मौज में यह विधान बनाया है कि नीचे के मंडलों का संचालन और विकास आत्मा की सकारात्मक शक्ति के बजाय मन की नकारात्मक शक्ति काल द्वारा होता है। हालांकि मन आत्मा से शक्ति लेता है और आत्मा ही उसका स्रोत है। हालांकि हम सब उस परम पिता परमात्मा की किरणें हैं जो स्वयं प्रेम का रूप हैं, फिर भी सृष्टि के निचले मंडलों में रहने के दौरान हमें मन के कहे अनुसार चलना पड़ता है। संत सतगुरु हमें बार बार चेतावनी देते हैं कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन मन है, जो हमारी आध्यात्मिक उन्नति तथा परमात्मा से एक होने के अनुभव में सबसे बड़ी रुकावट है। परंतु मन इतना बलवान है और इतनी चतुराई से काम करता है कि हम उसके बहकावे में आकर संतों की चेतावनी को अनसुनी कर देते हैं।
हम फिर यह प्रश्न कर सकते हैं कि हम इन निचले मंडलों में आए कैसे? जैसे कि पहले कहा जा चुका है कि जब आत्मा अपने निज घर से आध्यात्मिक मंडल से नीचे उतरती है तो यह मन के प्रभाव में आ जाती है। रचना का विधान ही कुछ ऐसा है। जब आत्मा एक बार मन के मंडलों में दाखिल हो जाती है और मन का साथ ले लेती है तो शब्द तथा आध्यात्मिक मंडलों से इसका संबंध टूट जाता है। जैसे जैसे मन और आत्मा नीचे उतरते हैं, ये मन और माया के मंडलों में कार्य करने के लिए इंद्रियों के भ्रमजाल में और अधिक फंसते जाते हैं। इच्छाएं हमें ललचाती हैं। बचपन से ही हम अपने वातावरण से आकर्षित और प्रभावित होना शुरू हो जाते हैं। फिर पांच विकार काम, क्रोध, लोभ, मोह तथा अहंकार हमारी निम्न प्रवृत्तियों को और अधिक उत्तेजित कर देते हैं। शराब, तंबाकू आदि मादक पदार्थ हमारी इंद्रियों को कुछ पल का सुख देकर हमें माया में इतना अधिक धकेल देते हैं कि हमारे अंदर की मानवता का स्थान धीरे धीरे पशुता ले लेती है। अपनी शारीरिक इच्छाओं को पूरा करने के लिए फिर हमें पशुओं की योनियों में और कभी-कभी और अधिक नीचे गिरकर पेड़ पौधों की योनियों में भी जन्म लेना पड़ सकता है। वहां से फिर हमारा ऊपर की तरफ विकास होना शुरू होता है और अनेक योनियों में से होते हुए हमें अंत में वापस मनुष्य जन्म प्राप्त होता है। इस तरह हमें फिर से अपने अंतर की रूहानियत का अनुभव करने का खास अवसर मिलता है और साथ ही इस अनुभव के लिए योग्यता भी दी जाती है। सृष्टि में सबसे अधिक विकसित प्राणी मनुष्य है, इसलिए हमें मनुष्य जन्म के इस अनमोल अवसर का फायदा उठाना चाहिए और मन के नकारात्मक प्रभाव के विरुद्ध लगातार संघर्ष करते रहना चाहिए, ताकि हम धीरे धीरे उन्नति करते हुए कैद से छुटकारा पालें और वह खोया हुआ मार्ग हमें फिर मिल जाए जो हमें वापस परमात्मा तक पहुंचा दे। ऐसा ना करने पर हम मन के चंगुल में ही फंसे रहेंगे और बार बार हमें नीचे की योनियों में जन्म लेना पड़ेगा। यहाँ पर इस बात पर जोर देना जरूरी है कि भले ही ये संसार रचना का सबसे निचला लोक है, परंतु परमात्मा ने मनुष्य को अपने ही रूप में बनाया है, यह उसका विधान है। इसलिए इस मृत्यु लोक में केवल मनुष्य जन्म में ही हम अपना पूरी तरह विकास कर सकते हैं।
फिर रूहानी सफर में नीचे से ऊपर की तरफ रचना के अलग-अलग मंडलों को पार करते हुए अपने निज धाम वापस पहुंच सकते हैं, जहां से हम यहाँ आए थे। सूक्ष्म मंडलों में रहने वाले देवी देवता भी इस पूर्णता को प्राप्त नहीं कर सकते, क्योंकि इन्हें भी अपने अच्छे कर्मों का फल भोगकर इस धरती पर वापस आना पड़ता है। गुरु अर्जुन देव जी फरमाते हैं, भई परापत मानुख दे हुरिया, गोबिंद मिलन की एह तेरी बरिया। अवर काज तेरे किते न काम, मिल साध संगत भज केवल नाम। अब अगला प्रश्न यह उठता है कि हम जन्म मरण के चक्र से छुटकारा कैसे पा सकते हैं, इससे ऊपर कैसे उठ सकते हैं। मन के मंडलों में आत्मा बेचैन रहती है, क्योंकि ये जगह उसके लिए ठीक नहीं है। दो अलग-अलग स्वभाव वाली चीजों का साथ सच्चा नहीं हो सकता। इस दुनिया में हालत और भी बदतर है। यहाँ आत्मा अपने स्वाभाविक वातावरण में नहीं है और मन की हालत भी बेहतर नहीं है। दोनों ही माया के प्रभाव में हैं। दोनों आवागमन की वीरान घाटी में जगह-जगह भटक रहे हैं और इन्हें कहीं भी चैन या आराम नहीं मिलता। इस संसार में कोई भी जीव वास्तव में सुखी नहीं है। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, नानक दुखिया सब संसार। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, जिन्हीं घर जाता आपना से सुखिए भाई। दुनियावी आडंबर से मन संतुष्ट नहीं होता और मन के मंडलों की चमक दमक आत्मा को नहीं लुभाती। मन और आत्मा तब तक असंतुष्ट और बेचैन रहते हैं जब तक वे अपनी अपनी मंजिल, अपने अपने असली घर वापस नहीं पहुंच जाते, यानी आत्मा परम चेतन रूहानी मंडल में तथा मन अपने मूल स्थान में। चाहे यह बात देखने में सत्य नहीं लगती, लेकिन असल में अधिकतर लोग उस समय ही संसार से परे किसी चीज की खोज करना शुरू करते हैं जब उनके हालात हद से ज्यादा खराब हो जाते हैं। कुछ गिने चुने लोग ही हैं जिन्हें भ्रांतियों, धार्मिक दर्शनों और सिद्धांतों के विवादों के बीच सांसारिक लोभ तथा उससे प्राप्त होने वाले झूठे अस्थायी सुख और सत्ता के लिए किए जा रहे संघर्ष के बावजूद इस जीवन की असारता और इसकी मूर्खताओं का एहसास होने लगता है।
वे अपने आप से पूछते हैं कि क्या इस स्थिति से निकलने का कोई रास्ता नहीं है? क्या हमें सत्य का ज्ञान करवाने वाला कोई नहीं है? क्या हजारों वर्ष पहले दी गई शिक्षा और पीढ़ी दर पीढ़ी की जा रही उस शिक्षा की गलत व्याख्याओं से संतुष्ट रहने की बजाय हम किसी और से सहायता की आशा नहीं कर सकते? ठीक वही वह घड़ी है जब सहायता मिल जाती है। कुछ लोग रूहानियत में इतनी उन्नति कर चुके होते हैं कि वे यह एहसास कर सकते हैं कि संसार में कोई ना कोई अवश्य है जिसे सत्य का ज्ञान है, कोई है जो उनकी सहायता करने के लिए तैयार है। संसार में हमेशा ऐसा सच्चा संत महात्मा मौजूद रहता है जो मन को वश में करके आध्यात्मिकता के सर्वोच्च शिखर पर पहुंच चुका हो और जिज्ञासुओं को भी अपने साथ उस ऊंचाई तक ले जा सकता हो। ऐसे सतगुरु जिज्ञासु आत्माओं पर हर दम नजर रखते हैं। जिस तरह पहाड़ की चोटी पर खड़ा व्यक्ति नजदीक या दूर जल रही आग को देख लेता है, उसी तरह सतगुरु भी प्रभु प्राप्ति की इच्छा रखने वाले इंसानों पर नजर रखते हैं और वे जहां भी हों उनसे मिलने सतगुरु स्वयं वहां जाते हैं या उनको किसी न किसी प्रकार अपने पास बुला लेते हैं। पूर्वी देशों में ये कहावत प्रचलित है कि जब शिष्य तैयार हो जाता है तो सतगुरु प्रकट हो जाते हैं, और यही सच्चाई है। जब हम तैयार हो जाते हैं, यानी जब हमें यह महसूस होने लगता है कि हमारे अंदर कुछ ऐसा है जो बुद्धि की पहुंच से परे है, जो इंद्रियों द्वारा दिखाई जाने वाले भ्रमजाल को स्वीकार नहीं करता, और जब हम दीन होकर अपने आप को किसी ऊंची सत्ता की शरण में ले जाना चाहते हैं, जब हम यह जान लेते हैं कि संसार केवल भ्रम है, धोखा है, जब हम पूर्णता की प्राप्ति की सख्त जरूरत महसूस करते हैं और हमारे अंदर जीवन का रहस्य जानने की तीव्र इच्छा पैदा हो जाती है, तब हमारा पूरे सतगुरु से मिलाप हो जाता है। उनसे नामदान प्राप्त करके हम मृत्यु के बाद नहीं, बल्कि यहीं और अभी अपनी इस महान यात्रा को आरंभ करके निज घर पहुंच सकते हैं। सतगुरु की पहचान कैसे करें? अपने पूरे जीवन में जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न हम पूछ सकते हैं वह यह है कि सच्चे गुरु की पहचान कैसे की जाए।
संसार में ऐसे कई ढोंगी हैं जो जानबूझकर आत्मा की मुक्ति के सच्चे खोजियों की इच्छाओं से खिलवाड़ करते हैं। इसी तरह कुछ ऐसे भी हैं जो थोड़ी बहुत अलौकिक शक्तियां और ज्ञान प्राप्त करके अपने आप को सचमुच ही सच्चा गुरु समझने लगते हैं। ऐसे गुरुओं ने कुछ मानसिक विकास प्राप्त किया होता है, जिससे उनमें दूसरों का नेतृत्व करने तथा ज्ञानियों जैसी बातें करने की योग्यता आ जाती है। कभी कभी उन्हें रोग दूर करने की क्षमता तथा अंतर्दृष्टि भी प्राप्त हो जाती है। कुछ विरले ऐसे भी होते हैं जिन्हें और बड़ी चमत्कारी शक्तियां प्राप्त होती हैं। बहुत से लोग उनके शिष्य बन जाते हैं और आम तौर पर समाज को उनसे लाभ भी मिलता है। हो सकता है कि वे सचमुच यह समझने लगे हों कि वे रूहानी तौर पर भी बहुत ऊंचे उठ चुके हैं। इनमें से कई बहुत नेक इंसान होते हैं और इनका अनुसरण करना फायदेमंद भी हो सकता है, किंतु कोई भी गुरु अपने शिष्यों को उस मंडल से आगे नहीं ले जा सकता जहां तक उसकी अपनी पहुंच है। इसलिए केवल ऐसा महात्मा ही हमें तृष्णाओं और भ्रमों से छुड़ाकर मन और माया के मंडलों से निकालकर जन्म मरण से मुक्त करवा सकता है, जो इस वक्त संसार में मौजूद हो और जो जीते जी रूहानी अभ्यास द्वारा स्वयं मन और माया के मंडलों तथा सब रूहानी मंजिलों को पार करके परमात्मा से अभेद हो चुका हो। केवल वही गुरु रूहानी मार्ग को जानता है, केवल उसी में वह शक्ति है और उसी के पास वह ज्ञान है जिससे ऊंची रूहानी मंजिलों को तय किया जा सकता है और अन्य आत्माओं को साथ ले जाया जा सकता है। केवल वही जानता है कि हम में कौन इस दुख में संसार को छोड़ने के लिए तैयार हैं, जहां हमें हमेशा कर्मों का फल भुगतना पड़ता है। फिर से यह प्रश्न उठता है कि हम ऐसे महापुरुष की पहचान कैसे कर सकते हैं। सच्चा गुरु दूसरे इंसानों की तरह ही सृष्टि के नियमों का पालन करता है। वह इस संसार में आम हालात में आम लोगों की तरह ही जन्म लेता है और जिस देश में रहता है वहां के रीति रिवाजों का पालन करता है। हालांकि वह देखने में साधारण लगता है और कभी भी लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचने की कोशिश नहीं करता, फिर भी उसके संपर्क में आने पर मनुष्य उसके आचरण की शालीनता और उसके चेहरे की गरिमा से प्रभावित हो जाता है।
साथ ही उसका हृदय कोमल होता है, उसमें एक खास आकर्षण होता है और उसके व्यक्तित्व से शांति तथा आनंद की अनुभूति होती है, जो उसे दूसरों से बिल्कुल अलग दर्शाती है। बहुत से लोग आंखें मूंद कर उसके पास से गुजर जाते हैं, परंतु कुछ ऐसे भी होते हैं जो उससे इतने आकर्षित होते हैं कि निरंतर टकटकी लगाए उसके रूप को निहारते रहते हैं, मानो उन्हें आखिरकार वह वस्तु मिल गई हो जिसकी उन्हें लंबे समय से चाहत थी। सच्चा गुरु अविवाहित भी हो सकता है और विवाहित भी। वह संसार में रहता है पर संसार में लिप्त नहीं होता। ऐसे गुरु में सभी के लिए दया की भावना होती है। गरीब और अमीर दोनों ही आसानी से उससे मिल सकते हैं और वह हमेशा लोगों के सवालों के जवाब देने के लिए तैयार रहता है। महान होते हुए भी वह विनम्र होता है और समाज के सब वर्गों में सहज भाव से घुल मिल जाता है। उसका सीधा सादा जीवन सबके लिए उदाहरण होता है। सच्चा गुरु अपनी हक हलाल की कमाई पर गुजारा करता है और किसी तरह भी दूसरों की सहायता पर निर्भर नहीं होता। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, गुरपीर सदाए मंगण जाए, ताकै मूल न लगिए पाए, घाल खाए किछ हथों दे, नानक राह पछाणे से। जिस प्रकार प्रकृति हमें हवा, प्रकाश और पानी मुफ्त भेंट करती है, उसी प्रकार पूर्ण गुरु बिना कोई पैसे लिए लोगों की मदद करता है, लोगों को मुफ्त रूहानियत का उपदेश देता है। बदले में वह ना किसी से कुछ लेने की आशा करता है और ना ही कुछ लेना स्वीकार करता है। वह किसी पर उपकार या एहसान जताने की कभी सोचता ही नहीं। वह सदा देता है, लेता कभी नहीं। सच्चे गुरु के लिए सब लोग समान होते हैं, चाहे वे किसी भी जाति, धर्म या देश के हों या समाज के किसी भी वर्ग से जुड़े हों। उनका उपदेश सारे संसार के लिए होता है, सबके लिए एक सा होता है। पूर्ण गुरु किसी के निजी मामलों में दखल नहीं देता। हमारी दृष्टि तो लोगों के बाहरी रंग रूप तक ही सीमित होती है, परंतु उसकी दृष्टि मन और आत्मा तक पहुंचती है। वह सब कुछ जानते हुए भी लोगों की भावनाओं और विचारों पर प्रभु द्वारा डाले गए पर्दे को नहीं हटाता। सच्चा गुरु परम रूहानी सत्य का पुंज होता है और यह सत्य वह दूसरों तक पहुंचाने के भी योग्य होता है। वह उस सत्य का उपदेश देता है जिसका उसने स्वयं आंतरिक मार्ग पर चलकर अनुभव किया होता है।
बाइबल में सेंट जॉन ने कहा है, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि मैं वही बोलता हूँ जो जानता हूँ और वही बताता हूँ जो मैंने देखा है, पर तू मेरी आंखों देखी बात नहीं मानता। जब मैं तुझसे सांसारिक वस्तुओं के बारे में कहता हूँ तो तू विश्वास नहीं करता। फिर अगर मैं तुझसे रूहानी बातों के बारे में कहूँ तो तू कैसे विश्वास कर लेगा? सतगुरु इस शरीर में वास कर रही आत्मा को जागृत करते हैं और नामदान लिए हुए लोगों का सदा मार्गदर्शन करते हैं। सेंट मैथ्यू के अनुसार, क्योंकि मनुष्य यदि संसार को भी जीत ले तो उसे क्या फायदा अगर वह अपनी आत्मा को खो दे। दादू दयाल जी कहते हैं, साचा सतगुरु जे मिलै सब साज संवारे, दादू नाव चढ़ाए कर ले पार उतारे। सच्चा गुरु जो उपदेश देता है उसे उसका पूरा ज्ञान, पूरा अनुभव होता है। वे लोगों को परमात्मा तक पहुंचने की युक्ति बताता है। आत्मा को अपने असली घर पहुंचने के लिए जो रास्ता अपनाना चाहिए उसकी पहचान बताता है। सतगुरु का मार्ग शब्द धुन या नाम का मार्ग है। वह स्वयं भी शब्द की साधना करता है और दूसरों को भी शब्द की साधना की युक्ति सिखाता है। वह शब्द का भंडारी होता है। वह देहधारी शब्द होता है और शब्द का ही संदेश देता है। शब्द ही गुरु है और शब्द ही उसका उपदेश। सेंट जॉन के अनुसार, और शब्द ने देह धारण की और दया मेहर और सत्य से भरा हुआ हमारे बीच में रहा। मन और माया के मंडलों को पार करके आध्यात्मिक मंडलों में जाने वाले सभी संतों और पूर्ण गुरुओं ने हमेशा शब्द की ही शिक्षा दी है। सतगुरु यह जानते हैं कि भिन्न भिन्न धर्मों के संस्थापकों ने निर्मल, नैतिक और नेक जीवन बिताने के जो आदेश दिए हैं वे आध्यात्मिक जीवन की नींव हैं। निर्मल आचरण तथा शब्द का अभ्यास दोनों साथ साथ चलते हैं। निर्मल आचरण के बिना शब्द में लिव नहीं लगाई जा सकती और शब्द के अभ्यास के बिना निर्मल आचरण का पालन नहीं किया जा सकता। काम, क्रोध, लोभ, मोह तथा अहंकार रूपी जिन शत्रुओं ने हमें घेर रखा है उन्हें केवल शब्द के अभ्यास द्वारा ही वश में किया जा सकता है। इन विकारों पर विजय पाने के लिए केवल नैतिकता के नियमों का पालन करना और नेक जीवन व्यतीत करना आग को राख के नीचे दबा देने के बराबर है।
इससे आग दब तो जाती है पर बुझती नहीं है। जब कर्मों की आंधी राख को उड़ाकर ले जाती है तो आग फिर सुलग उठती है। तब हम फिर से इन कठोर शत्रुओं का शिकार हो जाते हैं। शब्द का अभ्यास विकारों की आग पर पानी डालने के समान है, जिससे वह सदा के लिए बुझ जाती है। सतगुरु कभी भी दिखावे के लिए चमत्कार नहीं करते। जिस तरह वे शिष्यों की रक्षा, उनका मार्गदर्शन करते हैं, उनकी आत्मा को मन के पंजे से छुड़ाकर शब्द यानी परमपिता परमात्मा से जोड़ते हैं, ये ही सतगुरु के असली चमत्कार हैं। सच्चे सतगुरु हमारे मार्गदर्शन के लिए हमारे बीच आते हैं। अपने नूरानी स्वरूप में वह शिष्य के अंतर में रहते हैं, उसके रूहानी सफर में सदा उसके अंग संग रहते हैं और इस नश्वर संसार से शिष्य की विदाई के समय तो अवश्य ही उसके पास होते हैं। परमात्मा का मंदिर, वह प्रयोगशाला कहाँ है जिसमें संतों के इस विज्ञान का अध्ययन किया जा सकता है? वह प्रयोगशाला मानव शरीर के अंदर है, जो परमात्मा का मंदिर है। जिन लोगों की आंतरिक आंख अभी बंद है, उनके लिए ईंट पत्थरों के बने मंदिर, मस्जिद, चर्च आदि ही प्रभु की पूजा के स्थान हैं। तुलसी साहब जी फरमाते हैं, नकली मंदिर मस्जिदों में जाए सद अफसोस है, कुदरती मस्जिद का साखिन दुख उठाने के लिए। जागृत हुई आत्मा के लिए प्रभु का सच्चा मंदिर मनुष्य शरीर ही है, जिसमें वह रहती है और जिसमें उसका प्रभु से मिलाप होता है। बाइबल में कहा गया है, क्योंकि तू खुद परमात्मा का जीता जागता मंदिर है और हमें आदेश दिया गया है कि हम अंतर में ही परमात्मा की खोज करें और उसकी आवाज़ को, शब्द धुन को, उसके शब्द को सुनें। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, ऊपर खास महल पर देवै बांग खुदाए, सुते बांग ना सुन सकन रहया खुदाई जगाए। सुती पई निभाग बस सुने न बांगा कोई, जो जागे सेई सुने साईं संदी सोई। एक मुसलमान दरवेश बू अली कलंदर कहते हैं, यार दर तू पस चिरा ए बेखबर, यार दर खुद तू चिह गर्दी दर बदर। ए अनजान, तेरा यार तेरे अंदर है और तू उसकी तलाश में बाहर जगह जगह भटक रहा है। साफ जाहिर है कि संत महात्माओं के इन महत्वपूर्ण वचनों का असल मतलब आमतौर पर लोग समझ नहीं पाते। हमारा शरीर एक अद्भुत घर है। यह संपूर्ण सृष्टि का सिरताज है। मनुष्य विराट ब्रह्मांड का एक बहुत छोटा सा रूप है।
दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़े हैं। विराट ब्रह्मांड को लघु ब्रह्मांड यानी मनुष्य शरीर के द्वारा ही समझा और पाया जा सकता है। पीपा साहेब जी फरमाते हैं, जो ब्रह्मंडे सोई पिंडे, जो खोजे सो पावे। जब आत्मा शरीर की दहलीज पार कर लेती है तो वह अपने आप को नए और अति आकर्षक लोकों में पाती है। इसी शरीर में अलौकिक ज्ञान है और इसी में शब्द का दिव्य खजाना है। इसी में वह खुदा बसता है और इसी के अंदर उसकी रची सारी सृष्टि है। उस दहलीज तक कैसे पहुंचे और कैसे उसे पार करें? हम इस सच्चे हरिमंदिर के अंदर कैसे जाएं? इस उद्देश्य की प्राप्ति तभी हो सकती है जब हम रूहानी अभ्यास करते हैं और उस शब्द धुन के साथ जुड़ जाते हैं जो हर एक मनुष्य के शरीर के अंदर गूंज रही है। संत महात्माओं के द्वारा बताए गए असली रूहानी अभ्यास को अपनाने से हमारे अंदर संसार के सुखों, झमेलों तथा चिंताओं से ऊपर उठकर चेतना की ऊंची अवस्था प्राप्त करने की क्षमता आ जाती है। इस अवस्था को प्राप्त करने के लिए शरीर रूपी मंदिर की दहलीज को पार करके इसके अंदर प्रवेश करना जरूरी है। इसके लिए बाहर फैले हुए ख्याल को समेटकर मस्तक में चेतना के केंद्र पर, जिसे तीसरी आंख या तीसरा तिल भी कहा जाता है, एकाग्र तथा स्थिर करना जरूरी है। ध्यान को सिमरन द्वारा समेटा जाता है, जिसकी हम सबको कुदरती तौर पर आदत है। सिमरन के द्वारा धीरे धीरे हमारा ध्यान शरीर में से सिमटकर आंखों के केंद्र पर इकट्ठा हो जाता है। इससे शरीर सुन हो जाता है और हमें चेतना की ऐसी ऊंची अवस्था प्राप्त हो जाती है जिसमें ध्यान दहलीज यानी तीसरे तिल को लांघकर अपने अंतर के मंदिर में दाखिल हो जाता है। सिमरन का उद्देश्य शिष्य को केवल यहीं तक अर्थात तीसरे तिल तक ले जाना है, इससे आगे नहीं। मौलाना रूम फरमाते हैं, आ तुई कह बेबदन दारी बदन पस्म तर्स अज जिस्मो जा बेरू शुदन। अर्थात इस स्थूल शरीर के अलावा तुम्हारा एक सूक्ष्म शरीर भी है, इसलिए इस नश्वर शरीर से बाहर आने से मत डर। मौलाना रूम फरमाते हैं, अज मजी के जिस्म चू याबी खलास बेतजद्दद आलमे याबी जदीद। अर्थात जब तुम इस शरीर से आज़ाद हो जाओगे तो अपने आप ही एक नई दुनिया में दाखिल हो जाओगे।
ध्यान के सिमटाव की यह प्रक्रिया मौत के समय सुरत के शरीर में से सिमटने की प्रक्रिया के समान है। अंतर केवल इतना है कि रूहानी अभ्यास के समय सुरत अभ्यासी के वश में होती है और अभ्यास खत्म होने पर वापस शरीर में आ जाती है। इसलिए इसे जीते जी मरना कहा गया है। हदीस ने फरमाया है, मूतु कब्ल अन तमूतु, अर्थात अपनी मौत से पहले मरो। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, मुइया जित घर जाइए तित जीवदया मरमार। कोरिंथियंस ने फरमाया है, मैं रोज मरता हूँ। जीते जी मरने के अभ्यास द्वारा सुरत एक नए संसार में दाखिल हो जाती है और इसका सतगुरु के नूरी स्वरूप से मिलाप हो जाता है, क्योंकि नामदान के समय ही सतगुरु शिष्य के तीसरे तिल में विराजमान हो जाते हैं। शरीर रूपी मंदिर में दाखिल हो जाने पर ही शिष्य को सतगुरु की शान, शक्ति और दया मेहर का अनुभव होता है। यहाँ पहुंचकर शिष्य कोरे विश्वास तक ही सीमित नहीं रह जाता, बल्कि स्वयं अंतर की आंख से देख लेता है और जान जाता है। आमतौर पर सब लोग अपने रोज के कारोबार के सिमरन में लगे रहते हैं और उनके मन में अपने काम के बारे में ख्याल और विचार उठते रहते हैं। संत महात्मा मन की इस आदत से लाभ उठाने को कहते हैं। अंतर केवल इतना है कि वे सिमरन के विषय को बदल देते हैं और दुनियावी चीजों के सिमरन की जगह नाम का जाप देते हैं, जो कि हमें अंतर के रूहानी मार्ग से जोड़ता है। सिमरन का तरीका नामदान के समय पूरी तरह समझा दिया जाता है। यह पूरी तरह स्वाभाविक, सरल, सीधा और कारगर तरीका है, जिसमें किसी प्रकार का कोई खतरा नहीं है। प्राणायाम या जाप के साथ सांस लेने और छोड़ने जैसे अभ्यासों का इस विधि में कोई स्थान नहीं है। इस अभ्यास में सफलता के लिए कई महीने या कई साल भी लग सकते हैं, यानी पूरा जीवन भी लग सकता है, क्योंकि इसमें सफलता हमारी अपनी मेहनत पर और इस बात पर निर्भर करती है कि हम आध्यात्मिक विकास की सीढ़ी पर कहाँ तक पहुँच चुके हैं। चाहे हम घर में हों या अपने भाग्य के अनुसार जिन भी हालात में हों, हम यह अभ्यास कर सकते हैं। इसके लिए हमें मठों या आश्रमों में एकांतवास करने, गुफाओं में रहने या संन्यास धारण करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यह अभ्यास हम घर में रहते हुए भी कर सकते हैं। इस पर कुछ खर्च नहीं करना पड़ता।
किसी भी उम्र, जाति, धर्म या रंग का कोई भी व्यक्ति, चाहे वह अमीर हो या गरीब, ऊंची श्रेणी का हो या निचली श्रेणी का, यह अभ्यास कर सकता है। आज के समय में यह अभ्यास दूसरे सभी साधनों के मुकाबले सही और कारगर है। अगर हम इस बात को मान लें और इस पर विचार करें तो हम देखेंगे कि हमारे सामने रूहानी खोज का एक विशाल क्षेत्र खुल जाता है। हम अपने आप को तथा औरों को ज़्यादा अच्छी तरह समझने लगते हैं और इस बात को महत्व देने लगते हैं कि हम सब एक ही पिता की संतान हैं, इसलिए हमारे में से किसी को भी किसी दूसरे की परख करने का अधिकार नहीं है। हमें ज्ञान हो जाता है कि हमारे स्वार्थपूर्ण जीवन में गर्व करने लायक कुछ भी नहीं है और हमें अपने गुनाहों का पश्चाताप करने तथा दीन और नम्र बनने के महत्व का भी एहसास हो जाता है। नाम यानी शब्द धुन। सभी धर्म ग्रंथों में नाम यानी शब्द धुन का जिक्र है, लेकिन दुर्भाग्यवश उनके अनुयायियों को इसका ज्ञान नहीं है। हिंदू इसे आकाशवाणी या श्रुति या अनाहत नाद कहते हैं। छांदोग्य तथा मांडुक्य उपनिषदों में इसे उद्गीत कहा गया है। आदि ग्रंथ में इसे नाम, बाणी, धुन, सच, अनहद शब्द, गुरवाणी, शब्द आदि कहा गया है। मुसलमान इसे कलमा, कलामी इलाही, निदाए आसमानी, इसमें आज़म, सुल्तान उल अज़कार आदि कहते हैं। प्राचीन यूनानी महात्माओं ने लोगोस कहकर इसका जिक्र किया है। यूनानी दार्शनिक सुकरात कहते हैं कि उन्होंने अपने अंदर ऐसी आवाज़ सुनी जो उन्हें अलौकिक दिव्य मंडलों में ले गई। महात्मा जरदुश्त ने इसे शरोशा कहा है। ब्रह्मवादी अंदर सुनाई देने वाली कुछ आवाज़ों का वर्णन करते हैं और उन्हें खामोशी की आवाज़ अर्थात वॉइस ऑफ साइलेंस कहते हैं। इसे प्योर वाइट म्यूजिक भी कहा गया है। सेंट जॉन फरमाते हैं, शुरू में शब्द था और शब्द परमात्मा के साथ था और शब्द ही परमात्मा था। शब्द को ही बाइबल में होली स्पिरिट कहा गया है। इससे सचेत रूप से जुड़े बिना असली आध्यात्मिक उन्नति संभव नहीं है। ईसा यह कहते हैं, घास सूख जाती है, फूल मुरझा जाते हैं, पर परमात्मा का शब्द सदा रहेगा।
शब्द सब धर्मों का मूल सिद्धांत है। अंतर है तो केवल इस बात का कि अलग अलग धर्मों के महात्मा शब्द मार्ग पर चलकर किस किस मंजिल तक पहुंचे हैं। नाम देते समय सतगुरु शिष्य को शब्द धुन सुनने की शक्ति प्रदान करते हैं। लाखों करोड़ों वर्षों से भूले भटके हम इस संसार में चक्कर काट रहे हैं। अपने असली स्वरूप, अपने सिरजनहार को हम भूल गए हैं। हम उस तक पहुंचने के रास्ते को यानी शब्द धुन को भूल गए हैं। लेकिन अब सतगुरु से नाम मिल जाने पर यह अवस्था नहीं रहेगी। शब्द धुन इस रचना के अस्तित्व का आधार है। उसी के सहारे हम अपने सिरजनहार से मिलाप कर पाएंगे। शाह नियाज फरमाते हैं, हमा आलमपुर अस्त अज आवाज, लेक दरहाए गोशे खुद कुनबाज, बिश्नबी यक कलामे ना मकतू, अज हुदूसो फना बुबुद मरफू। यानी सारी रचना में एक ध्वनि गूंज रही है। जब तुम अंदर के कान खोल लोगे तो तुम्हें लगातार ध्वनि सुनाई देने लगेगी, जो तुम्हें मन और माया की सब हदों से पार ले जाएगी। मेरा प्रीतम हर वक्त तुमसे बातें कर रहा है, अफसोस तुम उसकी आवाज नहीं सुन पाते। जब हम शब्द की अद्भुत ध्वनि सुनना शुरू करते हैं तो पहले यह बहुत धीमी होती है, किंतु धीरे धीरे तेज, ऊंची और जोरदार हो जाती है। असल में अभ्यास द्वारा आंतरिक शक्तियों का विकास हो जाता है और हम बेहतर ढंग से इसे सुनने के योग्य हो जाते हैं। हमारा मन जब तक शरीर और इसकी वासनाओं से बंधा रहता है तब तक यह शब्द को नहीं सुन सकता। इस बात पर फिर से जोर देने की जरूरत है कि शब्द से जुड़े बिना कोई भी वास्तविक रूहानी तरक्की नहीं कर सकता और सतगुरु से नाम लिए बिना कोई भी शब्द से नहीं जुड़ सकता, चाहे वह कितना ही बुद्धिमान और चतुर क्यों न हो। शब्द ही हमें मन और माया के सागर के पार आध्यात्मिक मंडलों में ले जाने का एकमात्र साधन है। सतगुरु के बिना शब्द से जुड़ना संभव नहीं और शब्द से जुड़े बिना मुक्ति प्राप्त करना संभव नहीं। संतों की संपूर्ण शिक्षा का सार यही है। नामदान के लिए कुछ शर्तें। सतगुरु से नामदान प्राप्त करने से पहले नामदान के अभिलाषी को रहनी करनी के कुछ ऐसे नियमों को स्वीकार करना जरूरी होता है जो रूहानी तरक्की के लिए आवश्यक हैं। एक, निर्मल सदाचारी जीवन जीना।
सेंट मैथ्यू के अनुसार धन्य हैं वे लोग जिनके हृदय शुद्ध हैं, क्योंकि वे ही परमात्मा को देखेंगे। प्रॉवर्ब्स के अनुसार नेक लोगों की नेकी ही उनका मार्गदर्शन करेगी। निर्मल आचरण रूहानी उन्नति की नींव है। सब धर्मों में नैतिक आचरण के लिए बहुत से नियम बनाए गए हैं। संतों का आध्यात्मिक विज्ञान केवल कुछ स्पष्ट निर्देश ही देता है, क्योंकि जैसे जैसे साधक रूहानी उन्नति करता है, उसकी चेतना सूक्ष्म तथा निर्मल होती जाती है और उसके अंदर ठीक और गलत, उचित और अनुचित का भेद करने की क्षमता बढ़ती जाती है। इन निर्देशों में हक हलाल की कमाई, जानबूझकर बेवजह किसी का दिल न दुखाना अर्थात अहिंसा, केवल अपने पति या पत्नी के साथ ही सहवास करना और वह भी हद में रहते हुए, और अविवाहित होने पर ब्रह्मचर्य का पालन करना शामिल हैं। दो, मांस, मछली, अंडे और इनसे बने पदार्थों का त्याग। भोजन संबंधी ये शर्तें शिष्य के लाभ के लिए लागू की गई हैं। कहावत है, जैसा खावे अन्न तैसा होवे मन, अर्थात भोजन का मन पर बहुत प्रभाव पड़ता है। इस संसार में एक जीव दूसरे जीव का आहार बना हुआ है। संत महात्मा हमें ऐसा नियमित जीवन जीने का उपदेश देते हैं जो हमारी आत्मिक उन्नति में सहायक हो। जो जीव जितनी अधिक ऊंची श्रेणी का होता है, उसकी हत्या से उतना ही अधिक पाप का बोझ उठाना पड़ता है। ऊंची श्रेणी के जीवों की हत्या करके उनका मांस खाना मन को कठोर बनाता है और आत्मिक उन्नति में रुकावट डालता है। सजीव अंडों में तो जान होती ही है, किंतु निर्जीव अंडे भी तामसिक भोजन है जो पशुओं जैसी प्रवृत्ति को उकसाते हैं। मनुष्य को जीवित रहने के लिए भोजन की जरूरत है। अनाज, दालों, सब्जियों, फलों, मेवों, चीनी, वनस्पति तेल और दूध से बने पदार्थों के उचित मिश्रण से एक अच्छा पौष्टिक भोजन बनाया जा सकता है, जिसमें प्रोटीन, चिकनाई, कार्बोहाइड्रेट्स, खनिज तथा विटामिन जैसे आवश्यक तत्व हों, जिसमें काफ़ी विविधता हो और जो सबको अच्छा लगे। थोड़ी मात्रा में चाय, कॉफ़ी और चॉकलेट भी लिए जा सकते हैं। ऐसे आहार के लिए हमें सबसे निचली श्रेणी के जीवों की ही जान लेनी पड़ती है। फिर भी कर्मों का नियम तो लागू होता ही है, परंतु वनस्पति जगत में मन जड़ अवस्था में होता है, इसलिए हमारे कम से कम कर्म बनते हैं जो नाम के रोज के अभ्यास से कट जाते हैं।
तीन, शराब, तंबाकू और हर तरह के नशीले पदार्थों से परहेज। धूम्रपान जैसे नशीले पदार्थ, तंबाकू से बने पदार्थ जिनमें इलेक्ट्रॉनिक यानी ई सिगरेट शामिल है, और मन पर बुरा प्रभाव डालने वाले पदार्थ marijuana, cocaine, heroin, L S D आदि न केवल सेहत के लिए नुकसानदेह होते हैं, बल्कि ये सही और गलत में भेद करने की शक्ति को भी कमज़ोर कर देते हैं तथा आत्मसंयम को कमज़ोर बना देते हैं। इनका त्याग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि विवेक तथा आत्मसंयम के बिना आध्यात्मिक उन्नति संभव नहीं है। चार, नामदान के बाद प्रतिदिन ढाई घंटे भजन सिमरन करना। सतगुरु शिष्य से आशा करते हैं कि वह हर रोज अपने समय का दसवां हिस्सा भजन सिमरन में लगाए तथा यह बात सदा याद रखे कि भजन सिमरन हमारा सबसे महत्वपूर्ण काम है और जब हमारे कर्मों का लेखा जोखा होगा तो भजन सिमरन ही हमारी सहायता करेगा। केवल भजन सिमरन द्वारा ही हम अंतर में जा सकते हैं तथा सांसारिक मोह ममता व इच्छाओं से मुक्त हो सकते हैं। सुल्तान बाहू जी फरमाते हैं, इश्क मोहब्बत दरिया दे विच थी मर्दाना तरिए हू, जित्थे पौन गज़ब दियां लहरां कदम उठाई धरिए हू। औझड़ झंग बलाई बेले वेख वेख ना डरिए हू, नाम फकीर तद थींदा बाहू विच तलब दे मरिए हू। यानी रूहानी इश्क के दरिया को बेखौफ होकर मर्दों की तरह पार कर, ऊंची खूंखार लहरों और जानलेवा भंवरों में निडर होकर आगे बढ़ता चल। इश्क की राह में आने वाले भयानक उजाड़ों और खौफनाक जंगलों को देखकर डरना मत। बाहू कहते हैं कि जब तू मालिक को पाने की चाह में अपने आप को कुर्बान कर देगा, तभी तू फकीर कहलाएगा। यहाँ इस बात पर जोर देना आवश्यक है कि यदि हम अपने सिरजनहार परमात्मा की पहचान करना चाहते हैं और वास्तव में हमें इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए मनुष्य जन्म दिया गया है, तो हमें बाकी बचे कर्मों का हिसाब चुकाना ही पड़ेगा। हमें मन के प्रलोभनों से ऊपर उठना पड़ेगा तथा अपने असली स्वरूप की पहचान करनी पड़ेगी। यह कार्य सतगुरु द्वारा नामदान के समय दिए गए निर्देशों के पालन द्वारा ही संभव है। नामदान के बाद सतगुरु हमेशा हमारे अंग संग रहते हैं, हम पर सदा अपनी नज़र रखते हैं और हम जब चाहें उनसे सहायता तथा मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं।
कर्म सिद्धांत। संस्कृत में कर्म का अर्थ है करना। कर्म सिद्धांत क्रिया और प्रतिक्रिया, कारण और कार्य के नियम पर आधारित है। दूसरे शब्दों में, जैसा बीज हमने पहले बोया था वैसी फसल आज काट रहे हैं, और जैसा बीज आज बोएंगे वैसी फसल भविष्य में काटेंगे। संतमत के अध्ययन से हमें इन बातों का पता चलता है। एक, कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत तथ्यों पर आधारित हैं। दो, हमारे एक जन्म के अनुभव हमारे अगले जन्म को प्रभावित करते हैं, भले ही हमें इसकी समझ नहीं होती। तीन, आज हम जैसे भी अच्छे बुरे हालात से गुजर रहे हैं, वे हमारे ही पिछले अच्छे या बुरे कर्मों का फल है। चार, इस धरती पर या दूसरे किसी ऐसे ही भौतिक मंडल पर हमारा हर जन्म मुक्ति की प्राप्ति के मार्ग पर आगे बढ़ने का एक अवसर है। कुछ लोग इसे भाग्यवाद कह सकते हैं, पर यह कतई सच नहीं है। भाग्यवाद का अर्थ है हाथ पर हाथ धरकर बैठे रहना और कोशिश ना करना, जबकि कर्म का तो अर्थ ही है कुछ करना। हमारी अपनी कोशिश और हमारी इच्छाएं ही यह तय करती हैं कि हम क्या हैं और क्या बनेंगे। इसलिए भाग्यवाद और निराशा का तो प्रश्न ही नहीं उठता। कर्म सिद्धांत को भली भांति समझने से पता चलेगा कि पिछले कर्मों से पैदा होने वाले हालात हमें अपने अनुभव द्वारा सीखने का अवसर प्रदान करते हैं, ताकि हम अपनी कमजोरियों पर विजय प्राप्त कर सकें और सुख समृद्धि में भी अपने अंदर नम्रता बनाए रखें। जब हम यह जान लेते हैं कि इस जन्म में किए हुए बुरे कर्मों का फल आगे चलकर अवश्य भोगना पड़ेगा, तो हम दोबारा उस तरह की गलती करने से बचने की कोशिश करते हैं। हमारे कर्मों के ताने बाने ने हमारे जीवन को इतना जटिल बना दिया है और हमारी बुद्धि को उलझाकर इतना कमजोर कर दिया है कि अपने आज के हालात को समझना असंभव हो गया है। हम समझ ही नहीं पाते कि आज जो हमारे साथ हो रहा है वह कैसे और क्यों हो रहा है। कर्म का रहस्य बहुत गहरा है। केवल जागृत आत्माएं ही प्रभु की योजना को समझ सकती हैं। कर्म करना बीज बोने के समान है। किसान को धरती में अपनी मर्जी का बीज बोने की आज़ादी है, परंतु जब वह एक बार बीज बो देता है तो उसके पास फिर कोई चारा नहीं। समय आने पर उसे बोए हुए बीज की ही फसल काटनी पड़ती है और अगले मौसम तक उसी फसल पर गुजारा करना पड़ता है। यही हाल कर्म रूपी बीज का भी है।
कोई कार्य करने से पहले तो हमें वह कार्य करने या ना करने का अधिकार होता है, परंतु कार्य कर लेने के बाद आगामी जीवन में उसका फल हमें भोगना ही पड़ता है। संत महात्मा समझाते हैं कि कर्म तीन तरह के होते हैं, प्रारब्ध, क्रियमान तथा संचित। पिछले कर्मों में से कुछ कर्म इस जन्म में हमारा प्रारब्ध बनते हैं। ये हमारे वर्तमान जीवन की रूपरेखा तय करते हैं, हमारे लिए वातावरण तैयार करते हैं और हमारी आशाओं तथा इच्छाओं का आधार बनते हैं। हम ना चाहते हुए भी ऐसे कार्य करने के लिए मजबूर हो जाते हैं जिनसे हम अपने कर्मों का फल भोग सकें। प्रारब्ध कर्म भोगते हुए हम वर्तमान जीवन की इच्छाओं और कार्यों द्वारा अगले जीवन की रूपरेखा भी तैयार करते रहते हैं। इस तरह हम दो तरह के कर्म करते हैं, एक वे जो हम अपने प्रारब्ध के अधीन करते हैं तथा दूसरे नए क्रियमान कर्म जिनसे हमारा भविष्य तय होता है। ये दोनों तरह के कर्म आपस में इस तरह गुथे होते हैं कि दोनों में भेद कर पाना बहुत कठिन होता है, किंतु चेतना का कुछ हद तक विकास हो जाने पर इनमें भेद कर पाना संभव हो जाता है। संचित कर्मों को भी किसान के उदाहरण द्वारा समझा जा सकता है। किसान अपना गुजारा उस फसल पर करता है जिसे वह इकट्ठा कर चुका होता है। उसमें से अगर कुछ फसल बच जाती है तो वह उसे भविष्य में प्रयोग करने के लिए अलग रख देता है, ताकि जब फसल कम हो तो उस पर गुजारा कर सके। यही बात हमारे कर्मों पर भी लागू होती है। हर जन्म के अंत में उस जन्म के क्रियमान कर्मों में से कुछ कर्म हमारे खाते में डाल दिए जाते हैं। यदि हम किसी जन्म में कोई नए कर्म नहीं करते, हालांकि ये बात लगभग असंभव है, तो उस जन्म के प्रारब्ध कर्मों को भोग लेने के बाद हमें पूर्व जन्मों के बचे हुए कर्मों में से कुछ कर्म भोगने के लिए दे दिए जाते हैं। संचित कर्मों के भंडार को जमा रखने का विधान काल ने इसीलिए बनाया है कि वह आत्मा को अपने इन्हीं मंडलों में कैद रख सके, क्योंकि यदि भोगने के लिए कोई कर्म बाकी ना रहे तो पुनर्जन्म नहीं हो सकता। कर्म और फल के विधान के इस छोटे से विवरण से हमें इसकी जटिलता को समझने में कुछ सहायता मिल सकती है। कर्मों का जाल बहुत विशाल और पेचीदा है। सब जीव इसमें फंसे हुए हैं और इन्हें इससे छुटकारा पाने का कोई रास्ता नहीं मिलता।
लोग इससे छुटकारे के जितने भी उपाय करते हैं वे बेकार साबित होते हैं। वे धर्म ग्रंथों का पाठ करते हैं, दर्शन शास्त्र का अध्ययन करते हैं, भजन कीर्तन करते हैं, अनेक प्रकार के कर्मकांड व रस्मों का सहारा लेते हैं, मूर्ति पूजा करते हैं, धर्म स्थानों पर जाते हैं, कथा तथा उपदेश सुनते हैं, प्रार्थना करते हैं, तीर्थ यात्रा करते हैं, व्रत रखते हैं, दान देते हैं, नैतिकता के नियमों का पालन करते हैं तथा पुण्य के कार्य करते हैं और समझते हैं कि इनसे उन्हें मुक्ति प्राप्त हो जाएगी। चाहे ये नेक काम है और इनसे कुछ लाभ भी होता है, परंतु ये आत्मा को कर्म जाल से छुड़ाकर कर्म फल के दायरे से बाहर नहीं ले जा सकते। ऐसे लोगों को उनके शुभ कर्मों का फल अवश्य मिलता है, पर यह फल पाने के लिए उन्हें फिर इस मृत्यु लोक में आना पड़ता है। इन कर्मों के फलस्वरूप यदि स्वर्गों वैकुंठों के सुख मिल भी जाएं, तो उनको भोगने के बाद उन्हें फिर इस धरती पर जन्म लेना पड़ता है। स्वामी जी महाराज फरमाते हैं, गुरु और शब्द ये दो मीत, नहीं कोई और इन धर चीत। सतगुरु और शब्द दोनों दयाल के स्वरूप हैं और हमारी आत्मा को कर्मों के जाल से छुड़ाने के लिए सतलोक से चलकर हम तक पहुंचते हैं। अगर हम उनकी संगति करके उनके लिए प्रेम पैदा कर लें और उनके बताए उपदेश पर चलें, तो उनकी संगति में हम कर्म फल के दायरे को पार कर सकते हैं, कर्मों के जाल से बाहर निकल सकते हैं। जब सतगुरु जिज्ञासुओं को अपनी शरण में ले लेते हैं और उन्हें नामदान बख्श देते हैं, तो उन्हें चाहिए कि अपनी शारीरिक और मानसिक क्षमताओं को गुरु की धरोहर समझते हुए कार्य करें। इस तरह वे इनका दुरुपयोग नहीं करेंगे। वे अपने सारे कार्य सतगुरु के निमित्त करेंगे। इस तरह उन्हें धीरे धीरे निर्लेप भाव से कार्य करने की शक्ति प्राप्त हो जाएगी। यदि शिष्य भजन सिमरन को नियमित रूप से समय देते रहें, तो उनके अंदर सतगुरु तथा शब्द के लिए प्रेम जागृत हो जाएगा। इस तरह उनका फैला हुआ ध्यान अंतर में एकाग्र हो जाएगा और उनकी निष्काम भाव से कार्य करने की योग्यता बढ़ जाएगी। वे कर्म करते हुए भी अपने कर्मों और उनके फल से नहीं बंधेंगे। वे कर्म तो करेंगे, परंतु उनके कर्म बंधनकारी नहीं होंगे। दूसरे शब्दों में, वे बीज तो बोएंगे, परंतु वे बीज फूटेंगे नहीं और उन्हें उनकी फसल नहीं काटनी पड़ेगी। और जब तक उनका अंत समय आएगा, वे अपने प्रारब्ध कर्मों का हिसाब चुकता कर चुके होंगे और अपनी रूहानी तरक्की की सहायता से उन्होंने खुशी खुशी अपने कर्मों का भुगतान कर लिया होगा।
नामदान के समय शिष्य के कर्मों का लेखा जोखा काल के खाते में से निकलकर सतगुरु के पास पहुंच जाता है और उसका काल से संबंध टूट जाता है। अब शिष्य के संचित कर्म उसे खींचकर रचना में नहीं ला सकते। जब सतगुरु ये देखते हैं कि उनके शिष्यों ने प्रारब्ध कर्म भुगत लिए हैं और उनके मन में कोई सांसारिक इच्छाएं बाकी नहीं हैं, तो वह उन्हें इस संसार में वापस नहीं भेजते। सतगुरु उन्हें किसी ऐसे आंतरिक मंडल में भेज देते हैं जहां वे निरंतर शब्द से जुड़े रहते हैं। इससे उनके संचित कर्मों का प्रभाव खत्म हो जाता है और वे निज घर की ओर अपनी यात्रा में आगे बढ़ते जाते हैं। प्रमाण। इस छोटी सी पुस्तक के शुरू में ही ये बात कही जा चुकी है कि हर आत्मा मनुष्य देह में रहते हुए निजी अनुभव द्वारा इस विज्ञान की सच्चाई को परख सकती है। इसकी सच्चाई के कुछ प्रमाण इस तरह हैं। एक, रूहानी अभ्यास के दौरान अंदर और ऊपरी मंडलों में प्रवेश करना। दो, शब्द धुन को सुनना और धुन सुनने की क्षमता को असीमित रूप तक विकसित कर लेना। पर इनसे बड़ा भी एक सबूत है जो साधक को पूरी तरह आनंद से भर देता है। जब शिष्य की सुरत तीसरे तिल पर पहुंचकर पर्दे को चीरकर कुछ ऊपर उठती है, तब वह सूक्ष्म मंडल में पहुंच जाती है, जहां सतगुरु के नूरी स्वरूप के दर्शन होते हैं। जिस देहधारी सतगुरु ने उसे अपनाया है, कदम कदम पर मार्गदर्शन करते हुए उसे सिरजनहार प्रभु तक पहुंचाने का वायदा किया है, जिनको वह देह स्वरूप में देखता है, जिनसे वह बातें और पत्र व्यवहार करता है, जिनके पास वह अपनी मुसीबतों और दुखों की घड़ी में जाता है, वही सतगुरु उसकी आंतरिक यात्रा की शुरुआत के लिए अपने नूरी स्वरूप में वहां उसका इंतजार कर रहे होते हैं। फिर जब तक वह शिष्य को परम धाम में परम पिता परमात्मा के पास नहीं पहुंचा देते, तब तक वह पल भर के लिए भी उसका साथ नहीं छोड़ते। इसलिए पूर्ण गुरु के शिष्यों को मौत का कोई डर नहीं होता। जब वे पर्दे को चीरकर पहले आंतरिक मंडल में पहुंचते हैं तो वास्तव में मृत्यु पर विजय प्राप्त कर चुके होते हैं। सतगुरु के बारे में एक और अद्भुत सच्चाई है। जब शिष्यों के मन में कोई सांसारिक इच्छाएं बाकी नहीं रहती और वे अपने प्रारब्ध कर्मों का हिसाब चुकाकर इस संसार से कूच करने के लिए तैयार होते हैं, तब सतगुरु अपने नूरी स्वरूप में प्रकट होकर उन्हें अंतर में ऐसे रूहानी मंडल में ले जाते हैं जो उनकी आत्मिक उन्नति के लिए उचित होता है।
शिष्यों को संसार में लौटने की जरूरत नहीं पड़ती। शिष्य दोबारा जन्म लिए बिना सतगुरु की संगति में आंतरिक प्रगति करते रहते हैं और सतगुरु उनका मार्गदर्शन करके उन्हें मंजिल तक पहुंचाने के लिए हमेशा मौजूद रहते हैं। अब पल भर के लिए सोचें कि इसका क्या मतलब है। दरअसल पूर्ण सतगुरु की शरण लेने पर शिष्य कभी अकेला नहीं रहता। उसे एक ऐसे अनुपम मित्र का साथ प्राप्त हो जाता है जो केवल इस जीवन में ही नहीं बल्कि अनंत काल तक शिष्य का साथ नहीं छोड़ता। शिष्य भले ही उससे मुख क्यों ना मोड़ ले। सतगुरु एक ऐसा मित्र है जिसके निस्वार्थ प्रेम की मिसाल इस नश्वर संसार में कहीं नहीं मिल सकती। गुरु अर्जुन देव जी फरमाते हैं, नानक कचड़िया सियों तोड़, ढूढ़ सजन संत पक्किया, ओए जीवंदे विछुड़े, ओए मुइया ना जाही छोड़। आइए पीछे बताई बातों पर हम गंभीरता से विचार करें और यह भी सोचें कि हम किस नतीजे पर पहुंचे हैं। आज हम उस स्थिति में हैं जहां हम कह सकते हैं कि हम उस सर्वोच्च सत्ता, उस प्रेम स्वरूप परमपिता परमात्मा से मिलाप कर सकते हैं, बशर्ते कि हम सचमुच ऐसा चाहते हों। गिरजों के घंटे तो पूजा करने वालों को केवल रविवार को ही बुलाते हैं, लेकिन शरीर रूपी हरि मंदिर का घंटा दिन रात बिना रुके बज रहा है, पर अफसोस दुनिया उस पर ध्यान नहीं देती।